मायवती की इंडिया गट बंधन में होगी एंट्री मायवती के लिए अखिलेश हो गए तयार अखिलेश ने अपने नेताओं से बयान ना देने की कही बात जब सपा कार्याले में समाजवाधी पाटी के मुखिया और यूपी के पूर्व मुखिमंत्री अखिलेश यादव अपने नेताओं के साथ मीटिंग कर रहे थे तब सीटों के साथ साथ जो मुद्दा सबसे ज़ादा उठा वो था मायवती का खबर है कि मीटिंग में बस्पा को लेकर भी चर्चा की गई इंडिया गटबंधन में बस्पा सुप्रीमो मायवती को शामिल करने को लेकर सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बड़ा बयान दिया है सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है कि अखिलेश यादव बस्पा सुप्रीमो मायवती को इंडिया गडबंधन में शामिल करने के लिए राजी हो गए है दरसल लोग सभा चुनाओं में सीटों के लेकर अखिलेश लखनओं में लगातार मीटिंग कर रहे हैं मीटिंग में अखिलेश ने नेताओं से सीटों पर चर्चा की वहीं बैठक के दौरान बस्पा का भी जिक्र किया गया बैठक के दौरान अखिलेश यादव ने मायवती पर भी बात की सूत्रों के हवाले से खबर है कि अखिलेश ने अपने नेताओं से मायवती के खिलाव बोलने से मना कर दिया है उन्होंने ये भी कहा है कि बस्पा सुप्रीमो मायवती वरिष्ट नेता हैं हम सब उनका सम्मान करते हैं वही अखिलेश ने बस्पा को इंडिया गटबंधन में शामिल करने को लेकर भी अपनी नेताओं को बताया सपाचीफ ने कहा कि बस्पा को इंडिया गटबंधन में लाने के लिए कॉंग्रेस उनसे बाचीत कर रही है वही सूत्रों के मताबिक उन्होंने कहा है कि मायवती पर बलिया से दिये गए उनके बयान को गलत समझा गया है उन्होंने कहा है कि गैरेंटी वाली बात गलती से निकल गई इसके पीछे उन्होंने तर्ग दिया कि हर जगा मोदी की गैरेंटी का पोस्टर लगा है ऐसे में उस दोरान हसी में बात निकल गई कि चुनाओं के बाद गैरंटी कॉल लेगा हलाकि मीडिया रिपोर्ट्स के मताबेक अखिलेश का कहना है कि बीजेपी को रोपने के लिए जो भी उनके विरूद में हैं उनसे हम हाथ मिला लेंगे इससे पहले अखिलेश यादव ने इंडिया गटबंधन में मायवती के आने पर जो बयान दिया था उसके बाद बसपा सुप्रीमो मायवती ने शोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स के जरिए अखिलेश और सपा के खिलाफ लगातार कई पोस्ट किये थे जिसके बाद राजनितिक गलियारों में कई तरह की चर्चाएं होने लगी थी